जाहें दोस्तों तो आज हम गाला पेपर का गाला पेपर 4 सेक्षन सी स्वाल करने वाले हैं तो इस्टार्ट करते हैं कॉशन नंबर 37 से को में क्वाड्रेटिक पॉलिनोमेल उस जीरोज आर थ्री प्लस रूट टू एंड थ्री माइनस रूट यह हमें कॉशन गिवेन है यहां पर हमें क्वाड्रेटिक पॉलिनोमेल फाइन करने के लिए बोला है इसलिए उसे फाइन करने का फॉर्मला हमारे पास में है और फ्लस प्लस बीटा इंटु प्लस अलभा इन टू बीटा यहां पर हम अल्फा प्लस बीटा और अल्फा इं टू बीटा का में ने कि Candil हमें दिया गए zeros 3 plus root 2 and 3 minus root तो यहाँ पे quadratic polynomials के 2 zeros होते हैं alpha and beta तो इस zeros को हम suppose कर लेती है, यह alpha होगया 3 plus root 2 और यह beta होगया 3 minus root 2 अब हम first यहाँ पे find कर लेते हैं alpha plus beta alpha plus beta is equal to 3 plus root 2 plus 3 minus root 2 is equal to 6 यह आपका root 2 root 2 cancel होगया clear, तो इस दर से आपको find होगया 6 next हम find कर लेते है, alpha into beta जो 3 plus root 2 into 3 minus root 2 इसे अगर आप find करो तो आपका यह बन जाएगा 9 minus 2 3 square देखो, यहाँ पे होगया a plus b a minus b so this is a square minus b square यहाँ से आपको find होगया save अब यह alpha और beta इन दोनों का value अगर हम इसी question में रख देते हैं तो मारा formula है तो हम फाइन हो जाएगा clear now next question number 38 find the zeros of quadratic polynomial x square minus 13x plus 14 and verify the relationship between the zeros and coefficient of the polynomial हमें यह आपे find करना है x square question number 37 sorry 38 is p of x is equal to x square minus 13x plus 14 इसका पहले हम zeros find करेंगे zeros find करने के लिए आप क्या करते हो p of x is equal to 0 ले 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 तो यह आपको find हो कि x square minus 13x plus 40 is equal to 0 अब इस नमबर हमें इस तरह का नमबर ढूंड़ा है कि multiplication करने पर 40 आना चाहिए and plus या minus करने पर आना चाहिए आपका minus 13 right तो ऐसा हमारे पास में है 8 and 5 8 और 5 को अगर आप plus कर दो तो 13 हो जाता है यहां पर आपको यह sign कौन सा रखना है इसके बारे में भी सोचना नहीं है आप इतना सोचो कि अगर आप इसे plus करोगे अगर आप इसे plus करते हैं तो 13 आता है या minus करते हो तो 13 आता है यह plus करने पर 13 आता है minus 9 तो जहां पर 13 है वहां पर 8 plus 5 लिखतो तो भी आपका answer आजाएगा अगर आपको पता नहीं चलते किसमे minus रखना है किसमे plus रखना है तो हम value put कर देते हैं x square minus 8 plus 5 x plus 40 is equal to 0 आपको पता है जब भी आप break it open करते हैं तो sign change हो जाता है तो x square minus 8x minus 5x plus 40 is equal to 0 तो यहां से आपको fine हो गया x, x minus 8 minus 5 x minus 8 is equal to 0 तो एक zeros आपको fine हो गया 8 और दूसरा zeros आपको fine हो गया 5 अब आपको बोला गया है कि इनका relation भी fine करने के लिए क्या करना पड़ेगा verification करना है आपको verification करने के लिए सबसे पहले आपका काम होगा कि आप a fine कर लो b fine कर लो और c fine कर लो यह तीनो terms fine कर लो तो यह आपका 1 हो गया यह आपका minus 13 हो गया और यह हो गया अब हम first fine करेंगे sum of zeros sum of zeros is equal to जो zeros आपने fine किया है पहले उनका आप plus करोगे 8 plus 5 is equal to 30 अब आप formula apply करोगे alpha plus beta वाला minus b upon a minus minus 13 by 1 is equal to 13 यह दोनों equal हो गया second आप क्या करते हो product of zeros fine करते हो product of zeros पहले product fine करने के लिए आपके पास में 8 and 5 यह हो गया 40 और अब आप alpha and 2 beta fine करोगे c by a that is 40 by 1 is equal to 40 this is our answer clear so I hope आप लोग को समझ में आगया हो गए now next question number 29 question number 29 is solve the pairs of linear equation 3x plus 2y is equal to 22 and 5x minus 3y is equal to 5 by the method of substitution method of substitution इसे हम पहले आपे from first from first x को subject बना देते हैं substitution में किसी एको subject बनाना पड़ता है so 22 minus 2y by 3 put in equation question 2 में रख देते हैं so 5 22 minus 2y by 3 minus 3y is equal to 5 so 5 110 minus 10y and 3 को यहां पर मुल्टिपल करेंगे तो 9y हो गया और यहां पर मुल्टिपल कर दो तो 3 गाए भुजाए so 3 5 जा 15 so this is minus 19y is equal to 15 minus 110 so y is equal to minus 95 upon minus 90 पर इन दो अगर आप कैंसल करते हो यह 5 time आजाएगा then आपको fine हो जाएगा y is equal to 5 अब हम इसे ही question 1 में रख देते हैं now from equation 1 so x is equal to 22 minus 10 upon 3 is equal to 12 by 3 is equal to I mean आपके 5 जाएगा x is equal to 4 clear now next question number 40 so question number 40 is 2 digit number is 4 time sum of sum and 3 times the products of it find the numbers यहाँ यहाँ पर देखो यहाँ पर पहले तो आपको fine करने 2 digit number को कैसे होते हैं 2 digit number जब भी fine करना हो तो आपके unit place और 10 place होता है तो यहाँ पर हम left unit place digit is is equal to x and 10 plus digit is y तो जो number समें fine होगा वो क्या होगा जो 10 place पर होते हैं उसको 10 से multiple करो जो 1 place पर होते हैं उसको 1 से multiple करो और इनका addition करो तो आपको number fine होता है अब आपको first condition क्या given है first condition आपको given है 2 number digit is 4 time तो यह number है आपका 10 y plus x यह क्या है sum of digit का 4 time है इसे simplify कर दो तो यहाँ से आपको fine होगा 10 y plus x is equal to 4 x plus 4 y then x को आप अदर ले आओ या उदर वेज़ दो कहीं पर भी से आप simplify करोगे तो यह आपको fine हो गया 6 y minus 3 x is equal to 0 सब को इस साइड में लिया है तो यहाँ से आपको fine हो जाएगा x is equal to 2 y अब यहाँ पर हमें जो second condition given है वो क्या है second condition है कि जो यह आपका number है 10 y plus x यह दोनो numbers के दोनो digits के product का 3 time 3 time the product of digit इसे simplify करने के लिए आप क्या कर दो है यहाँ से जो x का value है वो यहाँ पर पूट कर दो 10 y plus 2 y is equal to 3 2 y into y from right अब इसे हम simplify कर देते हैं So, 12 y is equal to 6 y square So, 6 y square minus 12 y is equal to 0 Then, 6 y common So, y minus 2 is equal to 0 यहाँ से हमें फाइन हो गया 6 y is equal to 0 Then, y is equal to 0 और y minus 2 is equal to 0 Then, y is equal to यह दो condition में मिल गया But, y is equal to 0 is not possible क्यों possible नहीं है क्योंकि अगर आप यहाँ पे रख देते हो y की value 0 तो यह पूरा terms क्या बन जाएगा 0 और यह जो number है आपका 0 बन जाएगा 0 तो कोई number होता ही नहीं टू डिजिट में Therefore, y is equal to 2 Then, x is equal to 2 into y y is 2 Then, x is equal to So, y is equal to 2 and x is equal to 4 तो number जो आपको number find करना था आपने number क्या लिखा है 10 y plus x और इसमें हम value रख देते हैं 10 into 2 plus 4 Then, this is 20 Now, next question पर न ट् tout में दिए करना एपकों बालाएगा do एपकों नहीं करना है Question number 41 Find the coordinate of quotes which divides line joining A and B into 4 equal parts 4 equal parts में हमें divide करना है और उसके coordinate फ्रेंट करना है 40 यहाँ पर हम एक line segment ले लेते हैं A and B इसके हमें 4 part करना है एक part हो गया P दूसरा हो गया Q तीसरा हो गया R 4 equal parts करना है देखो A का जो coordinate हमें given है वो हमें दिया गया है minus 2 and B का जो हमें दिया गया है वो दिया गया हमे 2 and 8 अब अगर आप लाँ पर B पहले Q find करो ले Q find करने का reason है क्योंकि Q जो है वो A, B का midpoint है A, B का midpoint है तो डारेट ही यहाँ पर midpoint वाला formula अपलाई कर दो of A, B so अगर हम Q का जो हम दिया करते coordinate of Q X is equal to X1 plus X2 minus 2 plus 2 upon 2 and Y is Y1 plus Y2 2 plus 8 by 2 then X is equal to 0 and Y is equal to 5 right यह आपको find हो गया Q का coordinate right therefore Q X Y is equal to Q 0 5 right next आपको find करना है P P अब यहाँ पर अगर आपको Q find हो गया है 0 and 5 then अब AQ का midpoint क्या हो गया P हो गया AQ का midpoint हम find कर लेते हैं P is P is midpoint of AQ so coordinate of P is X is equal to minus 2 plus 0 by 2 and Y is equal to and Y is equal to 5 plus 8 by sorry 5 plus 8 नहीं X जो आपको दिया कह है Y जो गिवेन है आप 2 है so 2 plus 5 by 2 so X is equal to minus 1 and Y is equal to 7 by 2 तो यह हो जाएगा आपका answer therefore P X Y is equal to P minus 1 7 by 2 और इसी तरह से अभी आपको R find करना है तो Q और B इन दोनों का midpoint क्या होगा R होगा और यह आप R खुद से find करोगे so find करके मुझे comment जरूर find करें करें कि इसका आपका answer क्या find हुआ है find coordinate of R comment करके जरूर बताए comment करके जरूर बताए कि यह आपको वीडियो कैसा लगा चलो next question solve करते है question number 42 2 so question number 42 is find the ratio in which y axis divide the line segment joining the point a and b and also find the coordinate of point of division same formula आपको यहाँ पर apply करना है बढ़ थोड़ा सा changes आपको यहाँ पर division formula applied कर देना है है suppose कर लो आपका होगय है a यह होगय है b यहाँ पर आपको a given है minus 4 add 2 and b आपको given है 3 add 9 अब आप लोगों ने अगर हम पहले वीडियो देखा होगा स्पी सेक्शन सी में हमने फाइंड क्या था तो जो पी था वो एक्स अक्सिस पे था तो हमने वहां पर एक्स जिरो लिया था यह वाई एक्सिस पे तो इसे जिरो आए लोगे आपको फाइंड करना है M1 और M2 and also find it Y चो तो यहां पर हम डिवीजन फॉर्मॉला अप्लाई करते हैं तो पहले मैं आपको बता दो डिवीजन फॉर्मॉला है क्या डिवीजन फॉर्मॉला आपका है X is equal to M1 X2 plus M2 X1 by M1 plus M2 and Y is equal to M1 Y2 plus M2 Y1 by M1 plus M2 आप इसमें जितने भी वेलू है सभी वेलू हमें आपे put कर देते देखो X की वेलू हमें 0 है X की वेलू हमें 0 है M हमें find करना है X2 आपको given है 3 plus M2 आपको find करना है और x2 आपको गिवें, x1 आपको गिवें है, minus 4, divide by m1 plus, then y तो आपको y ही गिवें है, m1 आपको, find करना है, y तो आपको, find plus m2, find it, and y1 is 2 upon m1 plus m2, right, आप इसमें आपको देखना है, कि जिसमें 0 होगा, x, जिसमें जो टर्म से देखे, इसमें यहाँ में m1, m2, find करना है, तो m1 और m2 के form में ही है, यहाँ पर y भी है, तो इसे आप solve करोगे, इस term को आप solve करोगे, तो इसे हम solve करते हैं, जिरो को, अगर m1 और m2 को हम, इस साथ से इस साथ में बेचते हैं, तो 0 हो जाएगा, तो 0 is equal to 3 m1 minus 4 m2, find हो किया, 4 m2 को हम इदर लाएंगे, तो 4 m2 is equal to 3 m1 हो किया, तो m1 by m2, find हो कि देखो, m1, m2 को इदर बेचते है, 3 को इदर लाएंगे, तो 4 by 3, find हो किया, m2 को इदर बेजा, और 3 को इदर बेजा, तो यह आपको find हो गया ratio, right, that means, अभी यहाँ से आपको find हो जाएंगे, एक आप m का value क्या है, और, यहाँ से हम m का value find कर लेते हैं, m1 is equal to 4, m2 is equal to 3, और रख देते हैं यहाँ पे value, तो y, y is equal to, m1 is 4, 9 plus m2 is 3, 2 upon, m1 is 4 plus 3, 36 plus 6 upon 7 is 42 by 7, and y is equal to 6, so, यहाँ पे आपको find हो गया, p, 0 by y is equal to p, 0, 6, यह हो गया आपका answer, clear, now next question number 43, question number 43 आपको given है, find the area of sector of a circle of radius 28 cm and central angle is 45 degree, तो यहाँ पे आपको radius given है, 28 cm, theta आपको given है, 45 degree, और आपको find करना है, area of minor sector, first formula apply कर दो, phi r square theta by 360, phi is 22 by 7, r is 28 into 28 by 360 into 45, 7 is a, 7 forger, 28, और इसे हाम cancel कर देते हैं, यह हो जाएगा, 90, इसे हाम cancel कर देगे तो यह हो जाएगा, 2, और इसे हाम cancel कर देंगे तो यह हो जाएगा, right, 11 से, अब से मुटिपल कर देते हैं, 11 image 88, 11, 30, right, 11 to zero 22, plus 8, 30, to cm2 ये हो गिया हमका डिश ने स्कारिवार ना नेस्ट किस्ट नमबर 44 किस्ट नमर 44 is the difference of the area of two concentric circles 286 and difference the radius is 7 cm find the radius of each circle we have two concentric circles are later so two concentric circle is and this is the center we suppose that this is r2 and this is r1 so here first given r1 minus r2 is equal to 7 and this is the area given if you have this area you can find then what do you have this area of large circle area of large circle pi r1 square minus pi r2 square and here we have given it 286 right so first we have r1 and r2 solve and r1 plus sorry minus r2 is equal to 7 then r1 is equal to 7 plus r2 minus r2 square minus r2 square is equal to 286 and r2 is equal to 22 cm so we have to simplify so we have to simplify 49 plus 14 r2 plus r2 square minus r2 square is equal to 22 cm cancel 35 so r2 r2 cancel को आरा में आपके फाइनों गया अट विए प्रेजींटी आट विए थिंटिमेटर वर यह आर्ट्व कि वैलो हमिया बडे देखते हैं आर वन इसक्राइब तो च वन प्लस थी रेड़ान इसक्राइब सब टू तन चयनों right so this is our clear now next is and last of this section this section ka last question आप दिया गया है probability chapter में से so there are board numbers 1 to 50 in the box one board is selected at random find the probability numbers base and multiple of 11 and prime number and multiple so first of agar हम आप फाइन करें 45 total outcomes is equal to 50 first हम फाइन करते हैं multiple of 11 multiple of 11 is 11 22 33 44 right so number of favorable outcomes favorable outcome so here 4 therefore p of a is equal to 4 by 52 and 25 answer is 2 by 25 right now next is second second number हमें बोला गया है प्राइन प्राइन नंबर हम फाइन कर लेते हैं प्राइन नंबर इसी यह आप यह फाइन होगे आपको 3 5, 5, 7, 11, 13, 17, 19, 23, 29, 31, 37, 41, 43, 47 वाइन कर्लो फाइन कर्लो थाइन कर्लो हमें नंबर हमें टो तो राइगा हमारा 2 भी तो है So, number of favorable outcomes is equal to 15. Therefore, P of B is equal to 15 by, right, 15 by 50 is, P से कैंसल कर देते हैं, 5, 6, 5, 3, 5, 10, 3, 5, 10, Right, next Third number आपको के वेन है multiple of 10. So, 10, 20, 30, 40, and 50. So, number of favorable outcomes is equal to 5. Therefore, P of C is equal to 5 by 50. So, this is 1 by 10 is our answer. Jai.